सबसे पहली जो चीज है वो ये है कि मंदिर या पूजा स्थान का रंग कैसा होगा और उसके स्थान में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। देखिए, सामान्य रूप से पूजा स्थान या मंदिर घर के ईशान कोण में होना चाहिए, पूर्व उत्तर के कोने में रहे, यानी ईशान कोण में रहे तो बहुत अच्छा होगा। अगर ईशान कोण में ऐसा नहीं कर सकते तो कम से कम पूर्व दिशा का प्रयोग कर लें, पूर्व दिशा का ईस्ट डायरेक्शन का इस्तेमाल करें मंदिर के लिए, तो वो भी सही रहेगा। अगर आप फ्लैट में रहते हैं तो वहां पर दिशा इंपॉर्टेंट नहीं है, वहां पर यह इंपॉर्टेंट है कि मंदिर ऐसी जगह पर हो जहां पर सूर्य का प्रकाश आता हो, क्योंकि फ्लैट जो है वो हवा में बना हुआ है, वहां पर दिशाओं का बहुत महत्व नहीं होता। पूजा का जो स्थान है वो नियत होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आज आप मंदिर के सामने बैठ के पूजा कर रहे हैं, कल बेडरूम में पूजा कर रहे हैं, परसों लिविंग एरिया में पूजा कर रहे हैं। पूजा का एक स्थान होना चाहिए जहां आप पूजा करें और उसे बार-बार मत बदलिए। स्वामी विवेकानंद ने कहा था एक बार कि अगर आप पूजा को गहरा बनाना चाहते हैं, महत्वपूर्ण बनाना चाहते हैं, तो स्थान, समय और ईष्ट ये एक होने चाहिए। एक स्थान पर पूजा करें, एक निश्चित समय पर पूजा करें और जो आपके इष्ट देव हैं सिर्फ उन्हीं की पूजा करें। अगर आप ऐसा करें तो पूजा आपकी डीप से डीपर होगी, गहरे से गहरी होगी। इसलिए बार-बार पूजा का स्थान मत बदलिए। पूजा स्थान का रंग हल्का पीला या सफेद रखें, गाढ़े रंग से बचाव करें। पूजा के स्थान पर हल्का पीला रंग अगर करवाएं या सफेद करवाएं तो बहुत अच्छा होगा। ये लाल रंग, नीला रंग, भूरा रंग ये सब मत करवाइएगा। बहुत सारे लोग क्या कहते हैं, क्या करते हैं कि बाजार से मंदिर खरीद लाते हैं, छोटे-छोटे लकड़ी के बने हुए मंदिर होते हैं, उस पे ऊपर गुंबद बना होता है और उसको ला करके पूजा स्थान पे रख देते हैं। देखिए, गुंबद का महत्व तभी है ना जब आप गुंबद के नीचे बैठ करके पूजा करें, जिसको गर्भगृह कहते हैं। हिंदू परंपरा में जो मंदिरों के ऊपर गुंबद होता है उसके ठीक नीचे बैठ करके अगर आप ध्यान करें, अगर आप मंत्र जप करें तो इसके परिणाम, इसके प्रभाव आपके लिए बहुत अच्छे होंगे। लेकिन इसको पूजा स्थान पर रखने से फायदा नहीं है, क्योंकि इसके नीचे तो आप बैठ नहीं पाएंगे। इसलिए केवल पूजा की एक छोटी सी जगह बनाइए जहां देवी देवता खुले में रह सकें। मंदिर वाली आकृति को रखने की आवश्यकता नहीं है।
समझ गए बात को ना? और मंदिर आप ऐसा ला के रखते हैं त्रिभुज वाला, बुराई कोई नहीं है उसमें, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं है। और बहुत सारे लोग तो इतने बुद्धिमान हैं कि मंदिर में देवी देवता की पूजा किए, उसके बाद मंदिर के दरवाजे बंद कर दिए, मतलब और कोई काम नहीं है, आपने भगवान को भी बंद करने की जरूरत कर ली, ऐसा लोग करते हैं। अब मंदिर में देवी देवताओं की स्थापना किस प्रकार करें, मंदिर में देवी देवताओं को किस प्रकार से उनकी मूर्तियों को, उनके चित्र को स्थापित करें? मंदिर की आकृति रखने के बजाय पूजा का स्थान बनाएं। मंदिर की आकृति मत रखें, एक लकड़ी का पटरा लगा करके या छोटी टेबल लगा करके या स्लैब के ऊपर बढ़िया से मंदिर की जगह पूजा स्थान बनाइए। इस स्थान पर देवी देवताओं की भीड़ मत लगाइए। कुछ लोगों के मंदिर में इतने देवी देवताओं के चित्र, इतने देवी देवताओं की मूर्तियां होती हैं कि उनको सबको तिलक लगाने में ही आधा घंटा चला जाता है। क्यों भीड़ लगा रहे हैं भाई? देवी देवताओं का जो चित्र है वो आपकी एकाग्रता के लिए है, आपके प्रदर्शन के लिए नहीं है कि आपने दुनिया भर के देवी देवताओं का चित्र लगा लिया है और पूजा करने के पहले सबको तिलक कर रहे हैं, उसी में तीस मिनट चला गया। जिस देवी देवता की मुख्य रूप से आप उपासना करते हैं, उनके चित्र को या उनके मूर्ति को पूजा स्थान में बीचों बीच में रखिए, एक आसन पर रखिए या एक चौकी पर रखिए। बाकियों को बगल में स्थापित करें। जैसे मान लिया आप कृष्ण भक्त हैं तो भगवान कृष्ण की मूर्ति या चित्र बीच में रखें, अगल बगल में गणेश लक्ष्मी रख लें, भगवान शिव या परिवार रख लें, जैसे भी चाहें, लेकिन बीच में उसी का चित्र या मूर्ति रखेंगे जिसको मुख्य रूप से आप पूजते हैं, जिसकी मुख्य रूप से आप पूजा करते हैं। अगर मूर्ति की स्थापना करनी है तो यह मूर्ति 12 अंगुल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। 12 अंगुल माने लगभग 6 से 8 इंच के बीच में आप मूर्ति रख सकते हैं। चित्र आप जितना बड़ा चाहें लगा सकते हैं। चित्र और मूर्ति के स्पंदन में बड़ा अंतर होता है। कभी बताऊंगा कि चित्र लगाकर पूजा करने के फायदे क्या हैं और मूर्ति लगा करके पूजा करने के फायदे क्या हैं। लेकिन चित्र और मूर्ति में अंतर होता है। आप चित्र कितना भी बड़ा रख सकते हैं, मूर्ति 12 अंगुल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। पूजा स्थान पर एक शंख जरूर रखें, तीन गोमती चक्र रखें और एक पात्र में जल भर करके रखें। सुबह जब पूजा करते हैं तो तांबे के छोटे से लोटे में या स्टील के लोटे में जल भर लें और इसको वहीं पर रहने दें। अगले दिन सुबह इस जल को पौधे में डाल दें। ऐसा करने से आपका पूजा स्थान परफेक्टली तैयार हो जाएगा।